हाय गाइस, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हम Matrix Multiplication का Solution। तो देखिए, हमें दो मैट्रिक्स दी जाएंगी कैसे, फिर एक नंबर दिया जाएगा टू थ्री जो पहली मैट्रिक्स का साइज़ है, फिर नंबर दिए जाएंगे जो पहली मैट्रिक्स का कंटेंट है, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three. फिर जैसे दूसरी मैट्रिक्स के साइज़ बताया जाएगा, पहले उसकी रोज़ फिर उसके कॉलम्स, फिर उसका कंटेंट बताया जाएगा एक एक करके। ठीक है जी, अब आपको ये दे दिया गया, तो आपको करना क्या है इसके अंदर, अगर आप उसे मल्टीप्लाई नहीं कर सकते हैं तो आप प्रिंट कर दीजिए इनवैलिड इनपुट। मल्टीप्लाई कर सकते हैं तो मल्टीप्लाई कीजिए, आउटपुट बनाइए और आउटपुट को प्रिंट कीजिए। तो जैसे इस केस में हम चेक करेंगे कि पहली के कॉलम्स दूसरे के कॉलम्स रोज़ के इक्वल हैं कि नहीं। अगर हैं तो हम एक नया मैट्रिक्स बनाएंगे जो होगा रो वन जितनी रोज़ होंगी उसमें और कॉलम टू जितने कॉलम्स होंगे। ठीक है, Matrix Multiplication ऐसे ही होता है ना, तो ये आपका 2D array बन गया नया। इसमें हर जगह अभी ज़ीरो पड़ा है। ठीक है, अब इसको फिल करना है, इसको फिल करना है तो फिर हम इस मैट्रिक्स में लूप लगाएंगे, जिस स्पॉट पे पहुंचेंगे उसको फिल करने की कोशिश करेंगे। अब जैसे इस स्पॉट को फिल करना है आपको, तो ये स्पॉट फिल करने के लिए हम क्या किया करते हैं, ये को इन सबसे मल्टीप्लाई कर देते हैं, पहली मैट्रिक्स की रो दूसरी मैट्रिक्स का कॉलम। ठीक है, तो देखिएगा एक स्पॉट फिल करने के लिए क्या करना पड़ता है आपको, जो इस स्पॉट की रो है वो रो रहती है फर्स्ट मैट्रिक्स में, जो इस स्पॉट का कॉलम है वो कॉलम रहता है सेकंड मैट्रिक्स में। यहाँ पर कॉलम्स चेंज होते हैं, यहाँ पर रोज चेंज होती हैं। ठीक है, जैसे कि दोबारा मैं बताने की कोशिश करता हूँ, लेट अस से हम इसका नाम रख रहे हैं C one one, C one two, C one three. पहले तो ये प्रोडक्ट जो आपका है टू क्रॉस फोर का क्यों होगा, क्योंकि जो कॉमन डायमेंशन होती है इसके कॉलम इसकी रोज बराबर हैं, तो साइज आपका टू क्रॉस फोर होता है। हमने उतना बड़ा इसको बना लिया, C two one, C two two, C two three, C two four. जैसे इसको डिक्लेयर किया है इनिशियली सब जगह जीरो पड़ा होगा। अब जो सी वन वन की वैल्यू होती है वो बहुत ध्यान से देखिएगा क्या होती है। वो सी वन वन की वैल्यू होती है A one one into B one one plus A one two into B two one plus A one three into B three one. इसको बहुत ध्यान से अगर आप देखें ना, तो ए के अंदर रो हर जगह सेम रही है, जो इसकी रो है वही रो रही है, row one, row one, first row में ही वेरी हुए क्या, column, first column, second column, third column. B के अंदर कॉलम वही रहा है जो इसका है, वन वन वन, कॉलम हर जगह वन। वेरी क्या हुआ है, रो, पहले फर्स्ट रो फिर सेकंड रो फिर थर्ड रो। तो मतलब जो इसकी रो और कॉलम है, अगर आप यहाँ नहीं देख पाए इसको तो मैं किसी और जगह दिखाने की कोशिश करता हूँ, मैं सी टू थ्री में दिखाने की कोशिश करता हूँ, ध्यान दीजिएगा सी टू थ्री, तो सेकेंड रो यहाँ से, थर्ड कॉलम वहाँ से, जो इसकी रो है वो रो यहाँ से उठाई जाती है, A two one into B two three, B one three, sorry this is B one three.
plus A two two into B two three plus A two three into B three three. तो बहुत ही ध्यान से देखिएगा, जो यहाँ पर रो है वही एक ही रो हर जगह रहेगी, एक ही सेकेंड रो ही रहेगी, ठीक है। और जो यहाँ पर कॉलम है बी का वही कॉलम रहेगा, हर जगह बी का वही कॉलम रहेगा, थर्ड कॉलम, ठीक है। अब वेरी क्या हुआ, ए में रो और बी में कॉलम, पहले फर्स्ट कॉलम, यहाँ पर ए में फर्स्ट कॉलम, बी में फर्स्ट रो, ए में फर्स्ट कॉलम, बी में फर्स्ट रो, है ना। ये देखिए इसके अंदर सेकंड रो में ही मूव किए, इसमें थर्ड कॉलम में ही मूव किए। सेकंड रो में मूव करना मतलब कॉलम चेंज करेंगे, इस कॉलम में मूव करना मतलब रो चेंज करेंगे। तो पहले वन वन उठाया गया, फिर टू टू उठाया गया, फिर थ्री थ्री उठाया गया। तो लाइए मैं इसे कोड की फॉर्म में करके दिखाता हूँ, ज़रा ध्यान डालिएगा। तो हमें बनाना होगा हमारा फर्स्ट मैट्रिक्स, पर उससे पहले हमें स्कैनर डिक्लेयर करना होगा। Scanner S C N equal to new scanner system dot in, ठीक है। फिर देखिए मैंने क्या दो वेरिएबल बनाए, रो वन फर्स्ट वाले की रोज, फर्स्ट वाले के कॉलम्स। फिर मैंने फर्स्ट मैट्रिक्स मेरी डिक्लेयर कर दी और फिर उसको फिल कर लिया, लूप लगाकर उसको फिल कर लिया। मैं ऐसे लूप लगाऊंगा, वन डॉट लेंथ, वन की रोज पे लूप लगाया, वन के कॉलम्स पे लूप लगा रहा हूँ। तो one of I J equal to scanner dot next int. तो इससे सारा वन का इनपुट मैंने ले लिया। जैसे ये इनपुट लिया है बिल्कुल सिमिलर तरीके से मैं टू का भी इनपुट अब ले लूँगा। तो ये हुआ आर टू सी टू, और ये मैट्रिक्स का नाम हम रखेंगे टू, जो are to और सी टू से बना है। टू की रोज़ में, टू के कॉलम्स में और टू में हमने इनपुट रिसीव किया, ठीक है। तो दोनों भर गए। अब आती है इंपॉर्टेंट बात, अगर आपका column one is not equal to rows of two, पहले के कॉलम दूसरे की रोज़ के इक्वल नहीं है, तो आप यहीं पर प्रिंट करेंगे इनवैलिड इनपुट और लौट जाएंगे।
Multiply ही नहीं कर सकते, इनवैलिड इनपुट। शायद ऐसे ही हमें प्रिंट करने को बोला गया था। Let us check it out. हाँ जी, इनवैलिड इनपुट का आई छोटा बोला गया है तो इनपुट का इनवैलिड आई छोटा लिख देंगे हम और ख़त्म करेंगे। ख़त्म कैसे करेंगे? रिटर्न करके। अदरवाइज हम एक प्रोडक्ट नाम की मैट्रिक्स बनाएंगे। अब प्रोडक्ट नाम की मैट्रिक्स कितनी बड़ी होगी? फर्स्ट की रोज और सेकंड के कॉलम्स। ये देखिए, यही हमने किया था। ये था two cross three, three cross four, तो हमने टू क्रॉस फोर बनाया। फर्स्ट की रोज और सेकंड की कॉलम्स, इतना ही तो होता है Matrix Multiplication में, ठीक है। अब मैं लूप चलाता हूँ इसके ऊपर, प्रोडक्ट के ऊपर लूप चलाने वाला हूँ। प्रोडक्ट के हर पॉइंट को विजिट करेंगे उसको फिल करने के लिए। अभी हर जगह जीरो पड़ा है ना, we need to provide values for those. तो हम पहुँचे, ठीक है। अब उनको फिल करना है। अब देखिएगा मैंने क्या बताया था फिल करने के लिए, बहुत ध्यान से देखिएगा। For int k equal to zero, k less than something, k plus plus. जो प्रोडक्ट ऑफ आई जे होता है ना, वो बनता है वन ऑफ आई, रो तो उसमें वही रहेगी, यहाँ कुछ वेरी करेगा, और टू के अंदर रो वेरी करेगी, कॉलम तो जे ही रहेगा, ठीक है ना। ये देखिएगा प्रोडक्ट ऑफ आई जे के लिए, जैसे मैंने यहाँ पर बोला भी था, प्रोडक्ट ऑफ आई जे के लिए सी ऑफ टू थ्री के लिए ए का हमेशा टू एथ टू रो का ही इस्तेमाल होगा, A two one, A two two, A two three. और सी ऑफ टू थ्री के लिए बी का हमेशा थर्ड कॉलम यूज होगा, one three two three three three. तो मैंने यही कहा है भैया, वन ऑफ आई फिक्स कर दिया, दूसरा देखेंगे टू ओ का जे फिक्स कर दिया और रो देखेंगे। अब वो वेरी कैसे करती है, जब इसमें वन होती है कॉलम तो इसमें वन रो होती है, जब इसमें टू रो होती है इसमें टू कॉलम होता है, इसमें थ्री रो होती है इसमें थ्री कॉलम होता है, ठीक है। तो बेसिकली वो के है, दोनों जगह वही के डाल दिया जाए। आई ऑफ के को के ऑफ जे से मल्टीप्लाई कर लें। और के पता है कितना चलता है, जो वो कॉमन डायमेंशन होती है, मतलब आर वन सी वन और are to C to बराबर होता है ना, आर वन सी वन का सी वन और are to C to का are to, C one और are to आपस में बराबर होते हैं, तो ये उतनी बारी चलता है। सी वन लिख दीजिए या are to लिख दीजिए, आप ही की मर्जी है। फिर एक बार दोबारा लूप लगाकर हम इसको प्रिंट और करेंगे। हमने दोबारा लूप लगाया, इस बार हमें कुछ नहीं करना, प्रिंट करना है। System dot out dot print product of I J plus space, और फिर स्पेस के बाद एक एंटर लगाना ना भूलें, ठीक है। तो मेरे ख्याल से उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। सबमिट करके देखते हैं, हल्के वैसे हमें रन करके देखना चाहिए। टू थ्री,
One two three
तो मैं नहीं जानता हूँ कि ये आउटपुट सही है या नहीं, आ, लेकिन हम आउट से अंदाज़ा ज़रूर लगा सकते हैं। ये टू क्रॉस थ्री का है, थ्री क्रॉस फोर के साथ मल्टीप्लाई करूँगा तो मैं उसे अंदाज़ा लगा सकता हूँ आउटपुट सही है कि नहीं। अगर टू क्रॉस फोर का आउटपुट आता है तो मुझे कुछ कुछ अंदाज़ा हो जाएगा। मैंने एक्चुअली इन्हें मल्टीप्लाई करके नहीं देखा है। ठीक है, तो मैं इसको मल्टीप्लाई करता हूँ, रन। कोई कंपाइल टाइम एरर हो जाएगी तो दिख जाएगी, हाँ जी there are compile few compile time errors. तो ट्वेंटी सिक्स लाइन पर है बिल्कुल, तो ये हमने ठीक कर ली है। अब है फोर्टी सिक्स लाइन पर, हाँ जी आउटपुट तो मुझे नहीं मालूम ये सही है कि नहीं, लेकिन कंपाइल टाइम एरर नहीं आ रही, तो आउटपुट सही है या नहीं वो हम सब इसे सबमिट करके देखते हैं। Now that it is compiled, तो ये सबमिट हो रहा है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले सवाल में। Thank you very much.